हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दीपिका एंड welcome to Kanooni Soch. दोस्तों, हमेशा की तरह हम आज भी आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट लीगल मुद्दे पे वीडियो लेकर आए हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगी, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और पहली बार विजिट कर रहे हैं और अब तक Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि आपके पास टाइम टू टाइम ये सारी लीगल अपडेट्स तुरंत पहुँचें। तो दोस्तों, आज जो हमारा लीगल टॉपिक है वो है Child Custody. अब दोस्तों, Child Custody एक ऐसा टॉपिक है जिस पर हस्बैंड वाइफ के बीच में सबसे ज़्यादा झगड़ा होता है कि भाई बच्चा किसके पास रहे। अब हस्बैंड वाइफ दोनों ये कोशिश करते हैं कि भाई हमारा बच्चा हमारे पास रहे और दूसरे के पास ना रहे, क्योंकि हर कोई अपने बच्चे से अलग नहीं होना चाहता। तो अब यहाँ दोस्तों, जहाँ Child Custody के बारे में बात आती है, देखिए हस्बैंड वाइफ के बीच में झगड़ा होता है, उनके बीच में बहुत सारे केसेस चलते हैं। सेक्शन 13 डाइवोर्स का हो गया, डीवी हो गया, डाउरी हो गया, 498 हो गया, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जहाँ बात Child Custody की आती है तो यहाँ पर ये केस हर एक पेरेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ सवाल बच्चे का होता है। दोस्तों, यहाँ बहुत सारे लोग अधिकतर ये सोचते हैं कि अगर बच्चा बॉय है, लड़का है, तो उसकी कस्टडी पिता को मिलती है और अगर वो लड़की है, गर्ल है, तो उसकी कस्टडी वाइफ को मिलती है। दोस्तों, ये एक मिथ है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अगर आप भी ये सोचते हैं, आपके मन में भी ये बात है, तो अपनी ये गलतफहमी यहाँ दूर कर लीजिए, क्योंकि कोर्ट चाहे लड़का हो या लड़की हो, दोनों ही केसेस में बराबर बिना पार्शियलिटी करे इस चीज़ को एनालाइज करती है कि बच्चे का वेलफेयर कहाँ है, बच्चे का अच्छा फ्यूचर किस पेरेंट के साथ है, उसकी नीड्स कौन सेटिस्फाई कर सकता है। अगर कोई पेरेंट किसी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, अगर उनका पास्ट का बैकग्राउंड कुछ इस तरह है कि वो किसी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो, अगर किसी जुए शराब या कोई और बुरी आदत हो, अगर कोई सन्यासी या सन्यासिनी बन गया हो, अगर किसी ने अपना रिलीजन चेंज किया हो, तो इन केसेस में कोर्ट उनको Child Custody कभी भी नहीं देगी। यहाँ कोर्ट ये देखेगी कि बच्चे का फ्यूचर किस पेरेंट के साथ सुनहरा है, वाइफ के साथ या हस्बैंड के साथ। तो इसमें लड़का लड़की का कोई चक्कर नहीं है कि अगर लड़का है तो वो पिता के साथ रहेगा और लड़की है तो वाइफ के साथ रहेगी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप पिता हैं और आपकी बेटी का आप उसके लिए Child Custody का केस रन कर रहे हैं, तो ये सोचकर निराश मत होइए कि भाई वो बेटी है उसकी कस्टडी तो माँ को ही मिलेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। दोस्तों, यहाँ एक पॉइंट आपको और ध्यान देनी है कि Child Custody का सेपरेट केस रन कीजिए। जनरली क्या होता है कि सेक्शन 13 जो डाइवोर्स का केस होता है उसी के लिए हम Child Custody के लिए अप्लाई कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर Child Custody का एक अलग मुद्दा है, उसके लिए बेहतर होगा कि आप अलग सेपरेट केस रन करें। वहाँ उस केस में दोस्तों आपको कोर्ट को ये प्रूव करना है कि हाँ, मैं पूरी तरह से सक्षम हूँ अपने बच्चे को पालने के लिए, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, उसकी नीड्स मैं सेटिस्फाई कर सकता हूँ, उसका खाना पीना, रहन सहन, पढ़ाई लिखाई एक्सेट्रा सारे खर्चे उठाने में मैं पूरी तरह सक्षम हूँ। अगर आप कोर्ट को ये यकीन दिला देते हैं कि आपका बच्चा आपके साथ ज़्यादा खुश रहेगा रादर देन दूसरी पार्टी के मुकाबले, उसका फ्यूचर आपके साथ ज़्यादा ब्राइट है, तो यकीन मानिए दोस्तों आप केस ज़रूर जीत सकते हैं। लेकिन बस यहाँ पर कोर्ट के सामने प्रूफ करने की बात है। अगर आप अपने Child Custody के केस में ये सारी बातों का ध्यान रखते हुए इस चीज़ को प्रूफ कर देते हैं तो आप केस जीत सकते हैं। दोस्तों, एक बात हमें माइंड में रखनी है कि अगर बच्चे की उम्र 5 साल या 5 साल से कम है तो उसकी कस्टडी माँ को दी जाती है, लेकिन, लेकिन उसके बाद हस्बैंड अपने बच्चे की कस्टडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अगर चाइल्ड कस्टडी एक पार्टनर के पास चली गई है तो दूसरा पार्टनर विजिटेशन के लिए अप्लाई कर सकता है। दोस्तों, चाइल्ड कस्टडी के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप चाहें तो वो वीडियो जाकर उसमें देख सकते हैं। अगर आपका भी चाइल्ड कस्टडी का केस चल रहा है, आप भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो इस सलाह को एक्शन में लाइए और नतीजा देखिए कि क्या होता है। हार मानने से तो अच्छा है दोस्तों कि हम अपने हक के लिए लड़ें और जीतें। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपके कहीं ना कहीं काम आई हो, तो अगर ऐसा है तो लाइक कर दीजिए और आगे से आगे शेयर कर दीजिए, ताकि अगर कोई और भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो उसे भी ये जानकारी उसको हेल्पफुल हो। Thank you for watching, have a nice day.